गाइज़ आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से फ़ोन पे से आप liquid fund में कैसे पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं और क्या होता है liquid fund, सब कुछ गाइज़ आपको आज इस वीडियो में देखने को मिलेगा। उससे पहले गाइज़ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल ये स्प्रेडिंग ज्ञान अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो बता दें कि liquid funds क्या होता है। जैसे गाइज़ अगर हम अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं म्यूचुअल फंड्स में, ठीक उसी तरह liquid funds है, लेकिन इसमें पेपर लेस होता है ये। वहाँ पे आपको पता नहीं कितने कितने पेपर आपको जमा करना पड़ता है, वहाँ पे आधार कार्ड, पैन कार्ड सब कुछ। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, आप घर बैठे बैठे आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ नीचे माई मनी में आपको ऑप्शन दिखा रही है, माई मनी में आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने ये पेज खुल कर आएगा। यहाँ पर गाइस आपको दिख रहा होगा ये liquid funds, liquid funds guys इसी की भी मैं बात कर रहा था। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे गाइस आपके सामने कुछ ये ऐसा बनकर आएगा। यहाँ पर देख सकते हैं गाइस अभी फ़िलहाल एक यही कंपनी है जो फ़ोन पे से अटैच है, फ्यूचर में और भी कंपनियाँ आ सकती हैं यहाँ पर। गाइस ये Aditya Birla Sun Life limited fund नाम की जो कंपनी है, इसी में पैसे हम इन्वेस्ट करेंगे। और ये क्या करेगी कि एक साल में गाइस आप यहाँ देख सकते हैं रिटर्न कितना दे रहा है हमें, 6.58%। मतलब गाइस अगर सौ रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो छः रुपया अंठावन पैसा हमें एक्स्ट्रा मिलेंगे उसमें। और गाइस आपको इसका ये बता दूं कि विड्रॉल का जो लिमिट है इसका, देखिए विड्रॉल में आप Instant लिखा है इसमें, मतलब आप जब चाहो तब गाइस आप इससे पैसे आप विड्रॉल कर सकते हो। और इस कंपनी का पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है, पंद्रह साल पहले ये लॉन्च हुई थी। और ये आठ परसेंट चार परसेंट क्या है गाइस, ये अभी आपको डिटेल में मैं समझाता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे दिस फंड और ये सेविंग बैंक। हम जो एक बैंक में सेविंग करते हैं उसके लिए ये है चार परसेंट और दिस फंड के लिए ये है एट परसेंट से कुछ नीचे। आइए गाइस इसको डिटेल में समझते हैं। आप इस कंपनी में ये जो Aditya Birla Sun Life limited लिखा है, आप इस पर क्लिक करिएगा, तब आपको कुछ इस कंपनी के बारे में खुलकर आएगा। आप इस यहाँ पे देख सकते हो रिटर्न गाइस आपके सामने यहाँ पे six point five eight percent और मिनिमम इस इन्वेस्टमेंट गाइस इसमें एक लगा रखा है, जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट आपको करना है वो फाइव हंड्रेड का करना है। सौ रुपया दो सौ रुपया नहीं होगा, फाइव हंड्रेड का मिनिमम आप कर सकते हो, उससे ज़्यादा आप जितने का भी कर लो। विड्रॉल आपको पता है गाइस, आप तुरंत इसको विड्रॉल कर सकते हो, Instant विड्रॉल इसका दिया रहता है लिमिट, तुरंत इसको विड्रॉल कर सकते हो। और गाइस आपको नीचे यहाँ देखिए, आपको एक चीज़ बहुत अच्छा दिया हुआ है यहाँ पे, रिटर्न कैलकुलेटर। ये क्या होता है, जैसे गाइस आपको बताया था कि एक सेविंग बैंक सेविंग अकाउंट होता है जिसमें हम पैसे सेव करते हैं, और एक ये वाला फंड है liquid fund की बात हो रही है। तो सेविंग अकाउंट में क्या होता है गाइस, अगर हम एक लाख रुपया सेविंग अकाउंट में अगर हम अगर हम सेविंग अकाउंट में अगर हम पैसे रखते हैं तो एक साल में गाइस आपको दिखा दूं, आपके चार परसेंट के हिसाब से एक लाख चार हज़ार रुपये हो जाते हैं। और इस फंड में जो liquid fund है इसमें क्या होता है, इसमें six point five eight percent आपको मिलता है, तो एक लाख छः हज़ार पाँच सौ चौरासी रुपये आपके हो जाते हैं एक साल के अंदर। दो साल का गाइस अब देख सकते हो आप, दो साल का दिखा रहा है आपके सामने, ये दो साल के हो गए, यहाँ पे आठ हज़ार एक सौ साठ रुपया हो गया और यहाँ पे चौदह हज़ार पाँच सौ रुपया एक्स्ट्रा, और तीन साल में गाइस आपके सामने है। और आप यहाँ पे जितना चाहो उतना आप यहाँ पे पेमेंट यहाँ पर लिख कर आप अपने हिसाब से इसको देख सकते हो कि अगर पाँच सौ रुपया अगर इन्वेस्ट करते हो तो कितना मिल कर आता है दोनों में, और इसी हिसाब से आप यहाँ पे जितना चाहो उतना यहाँ पे आप लिख सकते हो। ये एक लाख का आपके, आपके सामने अभी दिख रहा है इस वक्त तीन साल का। आप एक साल का चाहो तो आप एक साल का यहाँ पे क्लिक करके एक साल का यहाँ दिया हुआ है, ये दो साल है, तीन साल आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेट करके देख सकते हो। तो गाइज़ इसमें बस एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है, ये जो withdrawal within first seven days, अगर हम पैसे आज ही इन्वेस्ट किए और सात दिन के अंदर अगर हम विड्रॉल करते हैं तो गाइज़ हमें इतने चार्ज देने पड़ते हैं, जो कि बहुत कम है, zero point zero zero four five percent और zero point zero zero seven percent, जो कि बहुत कम है। अगर हम फर्स्ट सेवन डे के अंदर करते हैं, अगर विड्रॉल करेंगे तो, वरना नहीं देने हमें। अब गाइज़ ये देखिए आपके सामने दिखा रहा हूँ, बहुत ईजी है इसमें पैसे इन्वेस्ट करना, आपको कुछ नहीं करना है। और गाइज़ अब मैं आपको इन्वेस्ट करके दिखा देता हूँ यहाँ पे स्टार्ट इन्वेस्टिंग में कैसे करना है। मेरा एक दूसरा वीडियो है, आप उस पर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं गाइज़। तो गाइज़ आपको डिस्क्रिप्शन में वो लिंक मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके उस लिंक पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं, जिसमें मैंने स्टार्ट इन्वेस्टिंग से आपको पूरा पैसे इन्वेस्ट कैसे करने हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगे थे, सब कुछ आपको उस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। गाइज़ अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।